लाइव News, खबर तो पक्की है।
ट्री वन के लिए कोई नया जो पेटिशनर बनना चाहते हैं, जो पेटिशनर नहीं थे, तो वो पेटिशनर बने कि नहीं बने?
बिल्कुल उनको बनने की कोई आवश्यकता नहीं, बिना बने ही कोर्ट उनको न्याय दी है।
नमस्कार, मैं शंभू कुमार, आप देख रहे हैं लाइव 24 News. मेरे साथ अभी धीरेन्द्र कुमार हैं जो पेटिशनर हैं बीपीएससी ट्री सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर ट्री वन पॉइंट ओ का जो पेटिशनर हैं, जो 18 तारीख को हाई कोर्ट के द्वारा फैसला दे दिया गया है कि जो पेटिशनर पेटिशनर नहीं मतलब जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है वो रिजल्ट निकाला जाए, लेकिन एक सप्ताह बीत चुका है। एक सप्ताह बीतने के बाद अभी क्या कोई सरकार की तरफ कोई रिस्पॉन्स आया आपके पास?
जी देखिए, सरकार की तरफ से तो अभी तक कोई ऐसा नोटिस भी जारी नहीं किया गया है कि इस पर क्या सरकार क्या संज्ञान ले रही है। तो अभी हम लोग फिलहाल उन्हीं का इंतज़ार कर रहे हैं। और होता है जैसे कोई भी डिसीजन आता है, जब जैसे कि अभी ये जो डिसीजन आया है छात्र हित में आया है, और ना केवल पिटिशनर्स के हित में बल्कि माननीय जस्टिस जो नानी तागिया जी हैं, उन्होंने इतना अच्छा न्याय दिया है कि जितना अभी सीट था टीआरई वन में खाली, उन्होंने बताया है कि सारे सीटों को पहले आप टीआरई वन के ही अभ्यर्थियों द्वारा भरिए, जजमेंट में साफ साफ लिखा हुआ है। अब यहाँ पे बिहार सरकार को डिसीजन लेना है, बिहार लोक सेवा आयोग को डिसीजन लेना है, बिहार के जो शिक्षा विभाग हैं उनको डिसीजन लेना है कि आगे उसमें वो क्या करती है, क्या स्टेप उठाती है। अब हम लोग का कोर्ट का प्रोसेस होता है कि जैसे आगे हम लोग कैविएट लगवाने, चूँकि जानते हैं कि मैं धीरेन्द्र कुमार हूँ और मैं बांका ज़िले से लगातार पहले भी आंदोलन में आता था और आज तक केस भी जीत गया हूँ। तो कैविएट लगाने के लिए, जैसे कैविएट कल हम लोग का फाइल हो गया है, अब आगे यहाँ से अगर उस केस में सरकार कहीं भी उसको लेके जाती है तो उन चीज़ का इंफॉर्मेशन हमारे तक पहुँचेगा और उसमें हम डायरेक्टली पार्टी बन जाएंगे। तो कहीं ना कहीं आ, सरकार को इस पर संज्ञान लेना चाहिए। और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से हम खास करके निवेदन करते हैं, चूँकि हम लोग जहाँ भी जजमेंट आने के बाद भी अगर कहीं गए हैं तो वहाँ से थोड़ा सा निराश निराशाजनक खबर मिली है, लेकिन हम माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करते हैं कि हम अभ्यर्थियों का समय और धन बर्बाद नहीं किया जाए, चूँकि हम लोग कोर्ट से जीत चुके हैं।
आ, आपके जो वकील हैं वो वाई वी गिरी सर हैं, उनसे भी आप मुलाकात हुई तो उनकी तरफ से क्या मतलब कुछ मिला क्या
और जी जी उनके तरफ से मिला है कि डिसीजन जो है, जो माननीय जस्टिस नानी तागिया जी जो डिसीजन दिए हैं वो काफ़ी अच्छा डिसीजन है और बहुत मतलब छात्र हित में बेहतरीन डिसीजन है। सरकार को इसको फॉलो करना चाहिए और कहीं ना कहीं सरकार को फॉलो करना भी होगा, क्योंकि आप, आप जानते हैं कि कोर्ट है और सर्वोच्च मतलब जो न्यायालय है, चाहे उच्च न्यायालय हो या सर्वोच्च न्यायालय, जो भी डिसीजन आता है सरकार को कहीं ना कहीं मानने के लिए वो बाध्य होती है और मानना ही पड़ेगा।
करना बोले बोले
अगर जैसे नहीं मानते हैं तो हमारे एडवोकेट द्वारा यह निर्देश दिया गया है कि 30 दिनों के भीतर अगर इस पर कोई कार्रवाई नहीं की नहीं किया नहीं की जाती है सरकार के द्वारा तो हम कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट इसमें फाइल करेंगे।
फाइल करेंगे।
और जी
चलिए, आपके रिजल्ट आने के बाद आप जब केस जीत गए तो हमारे सारे हमारे पास कई सारे कॉल आ रहे हैं, कई सारे कमेंट कर रहे हैं कि हम उनकी बात है कैसे वो केस लड़े, क्या क्या फाइल किए, क्या करना पड़ा, वो कैसे मिले वकील से, वो शुरू का प्रोसेसिंग है वो बता दीजिए। और दूसरा नंबर ये कि आपको अगर जानकारी है तो थोड़ा टेक्निकल कानूनी बात है कि क्या आपसे कोई पेटिशनर बनेगा तो उनके हक में रिजल्ट आएगा क्या?
देखिए, मैं इस बात को स्पष्ट कर देना चाहता हूँ और मैं तमाम बिहार के जितने भी छात्र जो टीआरई वन में सरकार के गलत बहाली के प्रोसेस के चलते जो बाहर हो गए हैं, जो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर से जो छूट रहे हैं, जिनको लगता है कि जो सीटें बर्बाद हुई सरकार के गलत गलती की वजह से, जो सीटें इनएलिजिबल, ड्रॉप आउट, जो भी खाली रह गई, जिसको कि टीआरई थ्री में ऐड किया जा रहा है, उन सीटों से जिसका मेरिट बन सकता है, किन्हीं को हमारे एडवोकेट भी ये बात निर्देश दिए थे कि किन्हीं को अलग से रिट फाइल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो डिसीजन है ना केवल पेटिशनर के लिए, ये सार्वजनिक है सभी सीटों को।
ठीक है। अच्छा मतलब पेटिशनर के अलावा जो बा, बा, बाकी बच्चे सबके लिए है,
जी, जितने भी छात्र छूट गए, जितने भी सीट हैं, उन सभी छात्रों के लिए ये डिसीजन है और सबको यहाँ पे हमारा कंधा को सबको मजबूत करना चाहिए और सबको एकजुट रहना चाहिए रणनीति के साथ। अगर सरकार आगे तक भी जाती है तो बिल्कुल हम लोग को मजबूती के साथ खड़ा रहना चाहिए। मैं बिहार के तमाम छात्रों से आह्वान करता हूँ, जो टीआरई वन में एक नंबर से, डेट ऑफ बर्थ से, दो तीन नंबर से जो छूट गए थे, वो कहीं ना कहीं एकता का परिचय दें। और अगर हमें तो पहले मुख्यमंत्री जी से यही निवेदन करता हूँ कि आप हम अभ्यर्थियों का समय और पैसा को बर्बाद ना करें, क्योंकि हम तो सिंगल बेंच में अगर जीत, जीते हैं, जो हमको जो जज साहब हमें जस्टिस दिए हैं, जो हमको न्याय दिए हैं, तो डबल बेंच में फैसला अभ्यर्थियों के पक्ष में तो वो बदल नहीं सकता, मतलब मैक्सिमम यही चांस है, लेकिन नहीं बदलता, जो कि छात्र हित में है।
इस अच्छा कि नौकरी दे ही दे
तो हमें उम्मीद है कि डबल बेंच में भी हमको मिलेगा, लेकिन सरकार से मेरा यही अनुरोध है कि हम अभ्यर्थियों का, हम गरीब अभ्यर्थियों का तमाम जो हम लोग इतना मेहनत करके पढ़ते हैं, जो आज मेरिट में है, आप क्यों आखिर में हम लोग का समय बर्बाद करेंगे, क्यों हम लोग का धन बर्बाद करेंगे, क्योंकि हम लोग कहीं ना कहीं एकदम गरीब घराने से बिलोंग करते हैं।
मिलेगा।
तो हम आह्वान करते हैं मुख्यमंत्री जी से कि हमारी बात मुख्यमंत्री जी तक जाए और जो हम हाई कोर्ट से केस जीते हैं इस पर जल्द से जल्द विभाग निर्णय उठाए। अगर निर्णय नहीं आता है तो हम अंतिम सांस तक लड़ने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम हार बिल्कुल नहीं मानेंगे। सरकार जहां तक लड़ना चाहेगी हम वहां तक लड़ेंगे, उसमें कहीं से कोई ई बट लेकिन किंतु परंतु नहीं है।
नहीं है।
हम बिल्कुल तैयार हैं, आगे के लिए भी एकदम मुस्तैदी से तैयार हैं।
अच्छा अच्छा ये पेटिशनर में पेटिशनर के अलावा बाकी जितने भी वैकेंट सारे के लिए रिजल्ट है कोई?
जी, माननीय जस्टिस ने जो फैसला लिखा है,
मतलब नया ट्री वन के लिए कोई नया जो पेटिशनर बनना चाहते हैं, जो पेटिशनर नहीं थे, तो वो पेटिशनर बने कि नहीं बने?
बिल्कुल उनको बनने की कोई आवश्यकता नहीं, बिना बने ही कोर्ट उनको न्याय दी है।
नहीं है, नहीं दिए हैं।
101 अभ्यर्थी जो हम लोग हाई कोर्ट गए थे, याचना किए थे, प्रार्थना किए थे, उनको माननीय जस्टिस ने स्वीकार किया है और इन्हीं के माध्यम से जस्टिस को लगा कि कहीं ना कहीं एक 101 ही तो नहीं पीड़ित हैं, इनसे जितने भी अभ्यर्थी सारे पीड़ित हैं। तो कोर्ट ने जो फैसला, मैं पहले भी आपको बताया था, आपने इंटरव्यू लिया था, मैंने बोला था कि फैसला 101 के पक्ष में आएगा या सभी के पक्ष में आएगा, ये मैं अभी नहीं बोल सकता हूँ। ठीक, आप देख लिए, मेरी बात सही हुई।
मतलब शिक्षा विभाग भी, हाँ सही बोले बोले।
और सभी के पक्ष में फैसला आया और अब सबको एकजुट होना चाहिए। मैं बिहार के तमाम छात्र से कह, कह देना चाहता हूं कि भले हम 101 अभ्यर्थी पेटिशनर थे, लेकिन कोर्ट ने सारे सीटों को भरने का जो आदेश सरकार को दे दिया है, तो सभी को अब एकजुट रहना चाहिए और इसके ये इस लड़ाई को और मजबूती मिले और हम लोग लड़ाई को लड़ेंगे। लेकिन फिलहाल हम यही उम्मीद करते हैं, बार बार प्रार्थना करते हैं अपने सरकार से कि हमें कोर्ट से न्याय मिली है, जीत मिली है, और तो आप कोर्ट की अवमानना ना करें, आप कोर्ट की बातों को मानें, कोर्ट जो निर्णय ली है उस बात को आप स्वीकार करें। और तमाम जो अभ्यर्थी हैं, आप ही के अभ्यर्थी हैं, हम बिहार के, बिहार सरकार है, नीतीश कुमार किसकी सरकार है? हमारी सरकार है, हमने ही तो सरकार बनाया है। तो हम न्याय चाहते हैं बस सरकार से कि आप भी हमारे खिलाफ ना जाएं, आगे हम भी आपके खिलाफ नहीं जाएंगे, बस यही बात है।
चलिए, आप भी पेटिशनर थे, आपका भी हुआ है, क्या कहेंगे इस
जी जी। जी जी। देखिए, शुरू से हम लोग कोर्ट के फैसले का हम लोग इंतज़ार भी कर रहे थे और सम्मान भी किए हैं और आज तक कर रहे हैं। हम लोग शुरू से मजबूती को मजबूती से केस लड़े हैं और अब जो भी कदम सरकार उठाता है उसके लिए भी हम लोग तैयार हैं।
तैयार। चलिए, ये लोग जो भी कदम सरकार उठा रहे हैं उसके लिए भी तैयार हैं। हाई कोर्ट के से साफ साफ निर्देश दे दिया गया है कि जो पेटिशनर के अलावा जितने भी सारे को रिजल्ट दिया जाए। BPSC TRE 1.0 सप्लीमेंट्री रिजल्ट की बात करें, जो बिहार सरकार वर्सेज धीरेन्द्र कुमार जो मुख्य पेटिशनर हैं, उनसे हम आपको इंटरव्यू दिया। अठारह की अठारह तारीख को ही रिजल्ट आ चुका था, लेकिन हमारी इनकी मुलाकात आज हो रही है। तो क्या क्या हुआ, कैसे क्या हुआ, किसको जॉब मिलेगा, सारे बातों को बातों को इन्होंने बताया। और फिर हम why we Giri sir का भी एक अपडेट आपको दिखाएंगे, शिक्षा मंत्री का भी एक अपडेट दिखाएंगे कि शिक्षा मंत्री इस पर कब कदम उठा रहे हैं, कब इस पर सरकार छात्रों के प्रति जो हाई कोर्ट का फैसला आया है उस फैसला पर अमल कर रहे हैं। मैं शंभू कुमार, कैमरा जर्नलिस्ट यशोधर्मा के साथ पटना। अगर मैं चाहें को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.
Live news, खबर तो पक्की है।